नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज बहुत ही अहम विषय पर हम बात करेंगे दोस्तों कि माफ़ी मांगने से क्या हमारे जो पाप है वो नष्ट हो जाएंगे, या फिर कोई भी इंसान हो जिसने बहुत ही ज़्यादा कर्म बहुत बुरे किए होंगे, ऐसा इंसान अगर सुधर जाए, अगर भगवान से माफ़ी मांगे तो उसके जो पाप है वो नष्ट हो जाएंगे और वो एक अच्छा इंसान क्या बन जाएगा, उसकी जो आत्मा है वो एक अच्छी आत्मा बन जाएगी क्या? इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। सबसे पहली बात दोस्तों, हम ऐसे सोचते हैं बहुत लोग कि जैसे बहुत कुछ लोगों ने समझो बहुत ही ज़्यादा बुरे कर्म किए और उसके बाद अगर उनको पछतावा हो रहा है, उनको बुरा लग रहा है कि हाँ मैंने किसी के साथ कुछ बुरा किया था, तो ऐसे लोगों को ये लगता है कि जब उनको पछतावा होता है तब वो उस पाप से नष्ट हो जाते हैं। कुछ लोगों को ये भी लगता है कि जैसे भगवान से माफ़ी मांगना या फिर कुछ होम हवन करना वगैरह, इन सारी चीज़ों से जो पाप होते हैं हमारे नष्ट होते हैं। कैसे है दोस्तों कि ये जो दुनिया है भगवान की या फिर जो आत्माओं की, वो इतनी साधारण नहीं है, वो इतनी सिंपल नहीं है कि आप कुछ भी करो और ज़रा सा कुछ पछतावे के जैसे करो और उसके बाद कोई इंसान मतलब उसको माफ़ किया जाएगा। जो इंसान मतलब बस अपने आप को माफ़ हो जाए या फिर अपने पाप धुल जाए, इसलिए जो अच्छा कुछ कर्म करने की कोशिश करते हैं, वो अच्छा जो कर्म है उसमें कोई भी अर्थ नहीं होता आत्मा लोक मतलब आत्मा के लिहाज से। क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोगों का उदाहरण मतलब पड़ा है कि जहाँ पर उन लोगों ने बहुत ही ज़्यादा बुरे कर्म किए थे और उस बुरे कर्म के लिए मतलब छुपाने के लिए या फिर अपना जो पाप है वो नष्ट होकर मेरा पुण्य बढ़े, इसलिए उन्होंने बहुत सारा कुछ अच्छा भी काम किया था, लेकिन उस जो अच्छा काम किया था उसका एक फल भी उनको नहीं मिला और अपने बुरे कर्मों के वजह से वो लोग नरक में चले गए। ऐसे बहुत सारे लोगों का उदाहरण है। लेकिन कुछ लोगों के मन में ऐसे सवाल आ सकता है कि चलो इनको तो पछतावा तो असल में हुआ नहीं, बस वो उस सज़ा से बचने के लिए उन्होंने कुछ अच्छे कर्म किए होंगे। लेकिन जो लोग मतलब सच में सज़ा से बचना चाहते हैं या फिर जो सच में मतलब जिनके दिल में सच में पछतावा है, जिनके दिल में कहीं ना कहीं दिल से उनको आज बुरा लग रहा है कि उन्होंने समझो किसी के साथ बुरा किया है, और ऐसे जो लोग हैं लेकिन उनके मन में ये भी है कि वो सज़ा से बचना चाहते हैं, लेकिन उनके दिल में भी पछतावा मतलब असल में हुआ है, तो ऐसे वक्त में ये तो मतलब उसको तो माफ़ी मिलनी चाहिए। तो जो भगवान की दुनिया है दोस्तों, उसमें पछतावे को, को महत्व देंगे वो, लेकिन पछतावे के वजह से पाप नष्ट हो जाएंगे ऐसे नहीं होता। मैं आपको सच कहता हूँ कि कोई एक इंसान भगवान का एकदम लाडला होगा, भगवान का खुद का बेटा भी होगा, और अगर उसने भी कुछ पाप कर्म किए हैं तो ऐसे वक्त में उस पाप से भगवान भी साक्षात उसको पाप से मुक्त नहीं कर सकते। भगवान भी यही चाहेंगे कि वो पाप जो है वो भुगत कर ही उन सारी चीज़ों से वो चला जाए। जो भी पाप हमने किया है, जैसे मैंने अगर दस लोगों को दुख दिया है तो दस लोगों को मेरे वजह से जिस दुख का सामना करना पड़ा होगा वैसा दुख भुगत कर ही मैं उस पाप से नष्ट हो जाऊंगा दोस्तों। मतलब कायनात का जो नियम है वो इसी तरीके से है। जैसे कुछ लोग बुरा कर्म करते समय कुछ भी नहीं सोचते, किसी को मार डाला या फिर किसी का घर छीन लिया, किसी के साथ किसी की ज़िंदगी बर्बाद की, उनको पता नहीं होता कि आज मैं ये सारी चीज़ें उसके साथ कर रहा हूँ, लेकिन ये जो सारी चीज़ें हैं मैं अपना खुद का नसीब लिख रहा हूँ, अपने नसीब में ऐसे काले अपने करतूतें लिख रहा हूँ, और ये जो सारी चीज़ें हैं खुद मेरे सामने ही प्रकट हो जाएंगी कल। ये पारी सारी जो बातें हैं दोस्तों उस आत्मा के सामने हंड्रेड परसेंट आएंगी ही।
एक डॉक्टर माइकल न्यूटन जी की केस है, उसमें एक इंसान पर जब उन्होंने पास्ट लाइफ रिग्रेशन किया तो उस इंसान ने यह कहा कि आत्मलोक में उनका जो एक सोलमेट था, उस इंसान ने मतलब उसका जो सोलमेट था वो उसने पृथ्वी पर अपने पत्नी को बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ दी थी, उसकी पूरी ज़िंदगी में उसको मतलब दुख दिया था, उसको मार पीटता था और बहुत उसने दुख दिया था। जब आत्मलोक में चला गया वो, तब वो एक तो निचले स्तर पर चला गया, मतलब इनसे उनको उसको मिलने का भी मौका नहीं मिला। और उसके बाद क्या हुआ दोस्तों कि जैसे वो निचले स्तर पर चला गया और उसके मार्गदर्शक आत्मा ने उसको सारी बातें समझाई कि कैसे तुमने अपने जीवन में पाप किए हैं और इसका जो मतलब पछतावा है, इसका जो पाप शालन है, उसको तुम्हें किस तरीके से करना होगा। तो तुम्हें फिर से मतलब पृथ्वी पर जल्दी जाने के बाद तुम्हें एक महिला का मतलब एक जन्म लेना पड़ेगा और तुम्हारा जो पति है वो तुम पर ऐसे ही जुल्म ढाएगा जैसे तुमने उस पर ढाले थे अपने पत्नी पर, और उससे ही बाद ही तुम पाप से मुक्त हो सकते हो। तो मतलब ये जो परिभाषा है कर्म की वो इतनी स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि यहाँ पर माफ़ी नाम की कोई भी जगह नहीं है। लेकिन अगर मतलब हम माफ़ी मांगते हैं या फिर हम पछतावा भी हमें सच में होता है तो ऐसे पछतावे का क्या कोई भी अर्थ नहीं होता क्या? अगर पछतावे का अर्थ नहीं होता तो हम पछतावा करें ही क्यों? किसी को अगर दिल से कुछ बुरा लग रहा है कि मैंने कुछ बुरा किया था तो उसको क्या कुछ भी अर्थ नहीं होता। इस तरीके से हमें मतलब देखना नहीं है। सच बोले तो जो ओरिजिनल मतलब दिल से जिसको पछतावा होता है उसको महत्व दिया ही जाता है, लेकिन पछतावे के वजह से हमारे जो पाप है, बुरे कर्म, वो नष्ट नहीं होंगे दोस्तों। तो पछतावे का आखिर फ़ायदा क्या है? पछतावे का फ़ायदा ये है दोस्तों कि जैसे हमारे इस जीवन में मैंने कुछ बुरा किया है और मैं अभी दिल से मतलब पछतावा कर रहा हूँ, उसमें इंसान से माफ़ी मांग सकता हूँ या फिर भगवान से माफ़ी मांग सकता हूँ। तो ऐसे समय में हमारा जो आगे का रास्ता है, मतलब जैसे मैंने किसी का कुछ बुरा किया है तो वो पाप जो मेरे सामने है वो किसी तरीके से भगवान आसानी से हमारे सामने लाने की कोशिश करेंगे कि जिसको भुगत कर उस पाप से हम मुक्त हो सके। इसलिए हमारी जो मन की धारणा है वो अच्छी होनी चाहिए। कुछ लोग, मैंने जैसे एक वीडियो में आपको कहा था कि समझो किसी ने एक इंसान का घर छीन लिया और उसका घर छीनने के बाद इसका इसने वहाँ पर एक अच्छा अपना घर वगैरह बनाया है और अब वो उस इंसान को कह रहा है कि मैंने तेरे साथ बुरा किया था, मुझे माफ़ करना, मैंने तेरे साथ, मुझे सच में बुरा लग रहा है। आज उसके बच्चों को वगैरह कुछ खिलाना पिलाना चाहता है, लेकिन वो जो घर है, अगर तुम्हें दिल से पछतावा हुआ है तो जो घर उसने छीना था उस इंसान से वो तुम फिर से उसको दो ना, उसके नाम पे करो अपने खर्चे से। तो ये सारी चीज़ें वो करेंगे नहीं, बस दिखाना चाहेंगे। तो ऐसे पाप का कुछ भी अर्थ नहीं है। ऐसा जो इंसान होगा उसके अगले जन्म में या फिर इसी जन्म में कोई उसका ही घर छीनेगा जो उसने मेहनत पसीने से कमाया। तो इस तरीके से पाप का जो फल है वो इस इंसान के सामने आएगा। और जो इंसान दिल से उसको बुरा लग रहा है तो ऐसे वक्त में भगवान उसके सामने कुछ ऐसा रास्ता ला सकते हैं कि जैसे उस वो पाप से मुक्त हो जाए। मतलब उसको बहुत बड़ा एकदम दुख, उसका एक तो जिस तरीके से दुख दिया है सामने वालों को वैसा ही आएगा उसके सामने, लेकिन किसी तरीके से आसानी होगी उसको उस पाप मतलब पाप को संभालने के लिए या फिर उस पाप का सामना करने के लिए। इस तरीके से चीज़ें होती है। इसलिए पछतावा होना भी दिल से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं पृथ्वी पे कि जो किसी के साथ बुरा कर अपने आप को कहीं ना कहीं डिफेंड करने की कोशिश करेंगे कि मैं कैसे अच्छा था, मैं कैसे मतलब मेरे सामने जब जो भी गलती थी वो हालात की गलती थी, मेरी कुछ भी नहीं थी। ऐसी जो चीज़ें हैं आत्मा उनकी ज़रा भी नहीं मानेगी, उसको उस परिस्थिति का सामना करना ही पड़ेगा। लेकिन दिल से अगर हम पछतावा करें, दिल से हमें अगर बुरा लगे, तो जो भी मतलब हमारे पाप का मतलब बात है वो बहुत ही आसानी से हम पार करने की कोशिश कर सकते हैं। इसलिए भगवान हमें ज़रूर मदद कर सकती है। तीसरी जो शक्ति है पवित्र आत्माएं वगैरह, वो भी हमें उसके लिए मदद कर सकती है, लेकिन उसके लिए दिल से पछतावा होना भी महत्वपूर्ण है। बस मुझे मतलब दुख का सामना करना पड़ रहा है इसलिए पछतावा होना, इसको अर्थ नहीं है। हमें ज़्यादा उस इंसान का बुरा लगना चाहिए जिसको हमने बुरा मतलब दुख दिया। तो इस तरीके से सारी चीज़ें होती है। यहाँ पर महत्वपूर्ण है कि उस इंसान को पछतावा हो, लेकिन पछतावा होने के बाद किसी कोई भी इंसान हो, कितना भी बड़ा हो कितना भी छोटा हो, उसका जो पाप है वो नष्ट नहीं किया जाएगा दोस्तों। छोटी से छोटी चीज़, जैसे मैंने आज किसी के साथ ऊंची आवाज़ में बात की तो उसका भी कर्म बंधन मतलब बनता है, क्योंकि सामने वाले इंसान को बुरा लगेगा तो वो कर्म बंधन बनेगा ही। इसलिए जितना हो सके हमारे हाथों से ऐसा कोई भी कर्म ना हो जिससे हमारे मतलब हमें कहीं ना कहीं दुख का सामना करना पड़े। इसको लेकर हमें जितना हो सके अच्छे तरीके से अपने जीवन में आगे बढ़ना है, हमारे हाथों से किसी को भी दुख ना लगे दोस्तों। ये जो बात है हम सब के लिए, मैं सच बोलूँ तो हमारी खुद की आत्मा के लिए तो हम कम से कम किसी के साथ बुरा ना करें, इस तरीके से सोच कर हमें अपने जीवन में आगे बढ़ना होगा दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।